ओम सिरीगनी शायनमा दोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 अगस्त सनिवार के राशी फलके बारे में कि यह दिन तोला राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तोला राशी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो परिवार से आज अच्छे संबंद होने की संभावना बन रही है गहरी लुच्छेत्रों में आज आपको विकास देखने को मिल सकता है तता घर परिवार में सब के साथ आपसी समंजस बहतर होने की संभावना बन रही है आपके दुआरा किये गए कारों से आज आपको अच्छी सफलता तथा परिवार में आपका सम्मान प्राप्त हो सकता है आज आप सब के प्रती आस्था रखने के साथ साथ सब का सयोग करने की कोशिस करें दोस्तो साथी साथ आज आप बहार की गतिविदियों पर अपना ध्यान अधिक केंद रित करें तथा आयोजनाबद तरीके से अपने कारों को संपन करें आपको अपने प्रेतनों में सफलता अच्छी प्राप्त होगी तथा आये के साधन भी आपके लिए काफी मजबूत होंगे प्रॉपर्टी संबंदित किसी प्रिकार का कार्य करने के लिए आज का दिन उत्तम है घर के रकरखाव संबंदित आज सौपिंग भी हो सकती है आज कल आप अपनी दिन चरिया में जो परिवर्टन ला रहे हैं उससे आपके स्वास्त तथा पर्सनल्टी में बहुत अच्छा सुधार आएगा घर के नवीनी करण या सुधार जैसी योजनाएं आज बनेंगी आज किसी वास्तु विद के साथ अवस्य विचार विमर्स करें साथी प्रते कार्य को करने से पहले बजट बनाना आपके लिए अतियावशक है आज दूसरों के काम में अधिक ध्यान देने के अपेक्छा अपने व्यक्तिकत कारों पर अधिक ध्यान केंद्रित करें बच्चों की तरफ से चली आरही समस्या का आज हल मिलने से राहत भरी स्थिति रहेगी धर्म कर्म तथा समाज से भी संस्थाओं में आज आपकी विसेश रूची रहेगी इसकी वज़े से आप सम्मानित भी होंगे विध्यारतियों को भी पिछले कुछ समय से चली आरे परिसानियों से राहत मिलेगी बुजरुगों का सम्मान वे आदर आप अवश्य बना कर रखें उनका आशिरवाद वे शयोग आपके लिए भग्य उदे का निर्मान करेगा घर में कोई धर्मिक कार रहे आज संपन हो सकता है जिससे घर में शकारतमक उर्जा का वास होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज जादा से जादा विवादों से दूर रहने का आप प्रयातन करें सावधानी रखते हुएं किसी भी कार को करें अपने आप पर भरोसा करते हुएं आर्थिक लेंदेन में सावधानी रह सकता है अपना आत्म विश्वास उर्जा बनाकर रखना जरूरी है साते साथ विध्यारतियों का भी ध्यान अपनी पड़ाई पर केंद्रित नहीं हो पाएगा जिसकी वज़े से दिक्कतें आ सकती हैं कोई पुरानी नकार अत्मक बात दोबारा उठने से नजदी की रिस् संभावना आज लग रही है प्रॉपर्टी के चक्कर में किसी नजदी की रिष्टिदार अत्मा भाई के साथ कोई कहा सुनी होनी की भी आज आसंका है थोड़ा सावधान रहें साथी साथ कोई भी उपलबदी आज मिलने पर तुरंती ही उस कार्य को करें जादा सोच विच प्रॉपर्टी की बातों में आकर आज आप अपना नुकसान कर सकते हैं थोड़ा सावध्यान रहें दोस्तों ध्यान रहें कि आज घर्चों की भी अधिक्ता रहेगी साथी साथ किसी पडोसी के साथ ही इसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती हैं करूद की अपेक्षा सांत पूर्ण तरीके से मामला सुल जाएं दोस्तों स्वयभाब में धहरे वे नर्मी बनाकर आप रखें जल्दबाजी आपके और आपके परिवार के लिए नुकसान दायक साबित हो सकती हैं जिससे घर का माहूल भी नकारात्मक हो सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तों बात साथ आपके कारों में जीवन साथी का सयोग आपके लिए लाबदायक रहेगा तथा आपके संबंदों में मधूरता रहेगी घर का वातावरन संतुलित बनाए रखने के लिए आपको अपने वेवार में संतुलन बनाकर रखना अतियावशक है दोस्तों वेवायत जीवन आ मनोरंजन वे आमोद प्रमोद में व्यतित करें इस से सभी को प्रसंद ता मिलेगी दोस्तो बात कर लेते हैं अज आपका वेवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारेच्छित्र में आज आपको सफलता मिलेगी और कारोबार विस्तार की आज आप नई योजनाई बनाएंगे प्रॉपर्टी में भी आज आप निवेश कर सकते हैं जो भविश्य के लिए आपके लिए काफी लाबदायक रहेगा दोस्तो साति सात कारेच्छित्र में सहयोगियों और कर्मचारियों पर अधिक विश्वास ना करके सभी निर्णे आप स्वैम ही लें क्योंकि किसी अन्य की सला आपके लिए नुकसान का कारण बन सकती है वविश्यक छेत्र में सभी काम आज सुचारों रूप से चलते रहेंगे जिसकी वज़े से आप अपने लिए कुछ समय भी निकाल पाएंगे साति सात नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों का भी आज कोई टारगेट हांसिल हो सकता है जिसकी वज़े से आपका बौस या उच अधिकारी आपके लिए कुछ उपलब्दियां प्रदान कर सकते हैं जिसकी वज़े से आपका मन बहुती प्रसन रहेगा विध्यारतियों के लिए भी समय आज का बहुती अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों आज स्वास्थ को लेकर आपके लिए इस्तितियां काफी सामाने रहने वाली है आज किसी तरह की कोई स्वास्थ सम्मंदित समस्या उत्पन होने की कोई संभावना नहीं है आज आपका स्वास्त बहुत अच्छा रहेगा जिसके वज़े से आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उर्जावान महसूस करेंगे दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिश निर्वत्र होने के बाद अपनी लंबाई के अनुसार काला धागा ले और आप इस काले धागे को एक नारियल पर लपेट ले इसके बाद आप इसकी पूजा करें और उसके बाद आप इस एक नारियल को भगवान शनिदेव का इसमरन करते हुए बहते उजल में प्राहित कर दें और साथी साथ अपनी मनों काम नाय मांगे या दोस्तो ऐसा करने से भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो वी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही सुब फालो की प्राप्ति होंगी और आपके सभी कारणे बहुत याशनी से भगवान शनीदेव के असिरवाद से बंते चले जाएंगे दोसको भगवान शनीदेव का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंस बोक्स में जै सनीदेव ववस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद